हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हम कक्षा पाँच के विषय हिंदी के राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वेक्षण टेस्ट को सॉल्व करेंगे, जो कि उत्तरी दिल्ली नगर निगम के द्वारा दिया गया है। तो बच्चों शुरू करते हैं। भाग वन, नीचे दी गई कविता को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। बच्चों यहाँ पर कविता है, गुरु एक थे और था एक चेला, चले घूमने पास में न था धेला, यानी कि एक भी रुपये पास नहीं था। चले चलते चलते मिली एक नगरी, चलते चलते एक नगर में पहुंच जाते हैं। चमाचम थी सड़कें, चमाचम थी डगरी। मिली एक ग्वालिन धरे शीस गगरी, एक ग्वालन मिली जिसके सिर पर एक क्या रखी थी, पानी की मटकी रखी थी। गुरु ने कहा तेज ग्वालिन ने भगरी, गुरु ने कहा कि ग्वालिन तेज तेज मत चल, बता कौन नगरी बता कौन राजा। ये जो नगरी है ये कौन सी है और इसका राजा कौन है? कि जिसके सुयंस का यहाँ बजता बाजा, कि जिसकी गाथाओं का, जिसके गुणगान यहाँ पर होते रहते हैं। तो बच्चों यहाँ पर अब क्वेश्चंस है। पंक्ति मिली एक ग्वालिन धरे शीस गगरी में, गगरी शब्द का क्या अर्थ है? तो बच्चों यहाँ पर ऑप्शन है बाल्टी, घड़ा, गिलास, चिमटा। तो बच्चों इसका अर्थ है उसके सिर पर एक घड़ा रखा था। नेक्स्ट है राजा शब्द का विलोम शब्द क्या होगा? रानी, रंक, मंत्री, महाराज। तो बच्चों राजा शब्द का विलोम होगा रंक। नेक्स्ट है गुरु और चेले के पास क्या नहीं था? तो बच्चों गुड़, घड़ा, कपड़ा और धेला। तो बच्चों गुरु और चेले के पास धेला नहीं था। नेक्स्ट है गुरु ने ग्वालिन से क्या पूछा? तो बच्चों क्या पूछा था? यहाँ का राजा कौन है, तुम कहाँ जा रही हो, तुमने सिर पर क्या रखा हुआ है, यहाँ की रानी कौन है? तो बच्चों गुरु ने ग्वालिन से पूछा था यहाँ का राजा कौन है। अब है क्वेश्चन फाइव, चलते चलते दोनों कहाँ पहुँचे थे? तो बच्चों कहाँ पहुँचे थे? गांव, नगरी, कस्बा या घर? तो वो चलते चलते एक नगरी में पहुँचे थे। अब है भाग दो, निम्नलिखित गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़िए तथा प्रश्नों के उत्तर दीजिए। राग की रस्सी। लोनपो गार तिब्बत के बत्तीसवें राजा सोनक वसेन गाम्पो के मंत्री थे। वे अपनी चालाकी और हाजिर जवाबी के लिए दूर दूर तक मशहूर थे। कोई उनके सामने टिकता न था। चैन से जिंदगी चल रही थी, मगर जब से उनका बेटा बड़ा हुआ था उनके लिए चिंता का विषय बना हुआ था। कारण यह था कि वह बहुत भोला था, होशियारी उसे छूकर भी नहीं गई थी। लोनपो गार ने सोचा मेरा बेटा बहुत सीधा साधा है, मेरे बाद इसका काम कैसे चलेगा। एक दिन लोनपो गार ने अपने बेटे को सौ भेड़ें देते हुए कहा, तुम ही इन्हें लेकर शहर जाओ, मगर इन्हें मारना या बेचना नहीं, इन्हें वापस लाना सौ जौ के बोरों के साथ, वरना मैं तुम्हें घर में घुसने नहीं दूंगा। इसके बाद उन्होंने बेटे को शहर की तरफ रवाना किया। अब बच्चों इसमें से कुछ क्वेश्चंस हैं जिनके आंसर आपको देने हैं। लोनपो गार किस राजा के मंत्री थे? सोगन वसेन, सोनग वसेन, सोवन वसेन, सोनव गसेन। तो बच्चों इसका आंसर है सेकंड, यानी कि सोनग वसेन। नेक्स्ट है लोनपो गार किस लिए मशहूर थे? ऑप्शन है अपनी अमीरी के लिए, अपनी गरीबी के लिए, अपनी ईमानदारी के लिए या फिर अपनी चालाकी और हाजिर जवाबी के लिए। तो बच्चों इसका फोर्थ ऑप्शन सही है, अपनी चालाकी और हाजिर जवाबी के लिए।
अब है क्वेश्चन, लोनपो गार की चिंता का विषय क्या था? उनका बेटा स्वास्थ्य में कमजोर था, उनका बेटा नालायक था, या फिर उनका बेटा चतुर था, या उनका बेटा बहुत भोला था? तो उनकी चिंता का विषय था कि उनका बेटा बहुत भोला था, तो चौथा ऑप्शन सही है। अब है क्वेश्चन नाइन, लोनपो गार ने अपने बेटे को कितनी भेड़ें दी थी? तो बच्चों कितनी दी थी? एक सौ, एक सौ पाँच, एक सौ एक, एक सौ पचास। तो उन्होंने एक सौ भेड़ें अपने बेटे को दी थी। It means first option सही है, एक सौ कहते हैं सौ को। अब है बच्चों क्वेश्चन नंबर टेन, लोनपो गार ने अपने बेटे को क्या कहा? इन्हें वापस लाना दो सौ जौ के बोरों के साथ, वरना मैं तुम्हें घर में घुसने नहीं दूंगा। नेक्स्ट है, इन्हें वापस मत लाना वरना मैं तुम्हें घर में घुसने नहीं दूंगा। इन्हें वापस लाना सौ के बोरों के साथ, वरना मैं तुम्हें घर में घुसने नहीं दूंगा। इन्हें वापस लाना सौ गेहूं के बोरों के साथ, वरना मैं तुम्हें घर में घुसने नहीं दूंगा। तो बच्चों इसका फर्स्ट ऑप्शन सही है। अब है भाग थ्री, निम्नलिखित पत्र को पढ़िए तथा प्रश्नों के उत्तर दीजिए। यह है बच्चों पत्र बफलो न्यूयॉर्क बीस मार्च उन्नीस सौ पचानवे। प्रिय नित्या, तुम्हारा सत्रह जनवरी को पत्र मिला। तुम प्रतियोगिताओं में भाग ले रही हो, ये पढ़कर बड़ा अच्छा लगा, लेकिन एक बात ध्यान में रखना, जीतने पर घमंड से बचना और प्रथम न आने पर मन छोटा मत करना। जीत महत्वपूर्ण है, लेकिन अपनी पूरी क्षमता से प्रतियोगिता में भाग लेना भी अपने आप में एक उपलब्धि है। तुमने सेंट्स एवं डॉलर की फरमाइश की है, जरूर लाऊंगा, लेकिन मेरा ख्याल है कि घर में अमेरिकी सिक्के तथा नोट होने चाहिए। अस्मी का दाखिला तुम्हारे स्कूल में हो गया, ये अच्छा हुआ। अब तुम्हें एक दूसरे से भिड़ंत और स्नेह का आदान प्रदान करने के लिए शाम का इंतजार नहीं करना पड़ेगा। अस्मिता का अंग्रेजी लहजे में बोलने का शौक बुरा नहीं, बस एहतियात ये रखो कि हिंदी बोलो तो हिंदी, अंग्रेजी बोलो तो अंग्रेजी। हर वाक्य में दो भाषाओं की खिचड़ी अधकचरेपन की निशानी है। सिर्फ यदा कदा तालमेल होना चाहिए। यहाँ बर्फ पिघल गई है, बसंत आने को है। बसंत के स्वागत में कौन सा राग गाते हैं मैं नहीं जानता। अस्मिता को आशीर्वाद। सस्नेह नरेंद्रनाथ। अब बच्चों यहाँ पर इसमें कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं। यह पत्र किसने किसको लिखा है? तो बच्चों नित्या ने नरेंद्रनाथ को, नरेंद्रनाथ ने नित्या को, नित्या ने न्यूयॉर्क को, या फिर नरेंद्रनाथ ने बफलो को। तो बच्चों इसका सेकंड ऑप्शन सही है, नरेंद्रनाथ ने नित्या को यह पत्र लिखा है। नेक्स्ट है, यदा कदा का अर्थ क्या है? हमेशा, कभी कभी, एक दिन छोड़कर या फिर दो दिन छोड़कर। इसका सेकंड ऑप्शन सही है बच्चों, कभी कभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा शब्द सर्वनाम नहीं है? तो बच्चों यहाँ पर ऑप्शन है तुम, वह, वे, नित्या। तो इनमें बच्चों तुम, वह, वे ये सभी सर्वनाम है, लेकिन नित्या जो शब्द है ये संज्ञा है, तो इस पर निशान लगाएंगे। नेक्स्ट है, जीतने पर से बचना चाहिए। किससे बचना चाहिए? गर्व से, घमंड से, ईमानदारी या सच्चाई। तो बच्चों जीतने पर घमंड से बचना चाहिए, इसका सेकंड ऑप्शन सही है। निम्न में से कौन सा शुद्ध शब्द है? विद्यालय, विद्यालय, विद्यालय या विद्यालय। तो बच्चों इसका सेकंड ऑप्शन सही है, विद्यालय।
बच्चों, यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.